S A T उपग्रह को लॉन्च किया है, जहां पेलोड को P S L V minus C fifty eight rocket से लॉन्च किया गया है। Sriharikota से सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्चिंग की गई है। सैटेलाइट अंतरिक्ष में होने वाले रेडिएशन की स्टडी करेगा। इस मिशन में दो पोलोड, पोलेक्स और एक्सपेक्ट शामिल होंगे। देखिए, रेडिएशन की स्टडी करेगा।
India's X-ray polarimetric satellite towards its destination.
जी हाँ, इस वर्ष का प्रथम प्रमोचन Sriharikota के प्रथम प्रमोचन मंच से P S L V C fifty eight का हमने सफलतापूर्ण उत्थापन देखा।
तो हमारे साथ नासा साइंटिस्ट योगेश्वर नाथ मिश्रा जुड़ चुके हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है Bharat Samachar ने। ये साल के पहले ही दिन इतिहास रच दिया है इसरो ने। इसरो ने XPoSat उपग्रह को लॉन्च किया है। क्या है ये नया उपग्रह?
जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं यही कहना चाहूँगा कि ये इसरो के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है और इस इंस्ट्रूमेंट का मेन उद्देश्य यही है कि जैसे जो एक्सरे पोलरीमेट्री है वो करनी है और ये इंडिया का पहला ऐसा इंस्ट्रूमेंट होगा जो डेडिकेटेड होगा। होता क्या है कि जो ब्लैक होल्स हैं जिनके बारे में हमने सुना है, चाहे न्यूट्रॉन स्टार्स हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्सरे एमिट करते हैं और उसकी पोलरीमेट्री अगर हम कर लेते हैं तो विज्ञान के बहुत सारे रहस्य का पर्दा जो है उठ सकता है।
हम्म।
और इंडिया के पास खुद का अपना एक डेडिकेटेड एक्सरे जो पोलरीमेट्री करने का इंस्ट्रूमेंट है वो नहीं था, इस वजह से इसरो ने किया है इसको लॉन्च। और इसका मेन उद्देश्य यही है कि जब ये जो कि ऑलरेडी सक्सेसफुली लॉन्च हो गया है, तो ये बेसिकली लोअर अर्थ ऑर्बिट में 350 किलोमीटर का जो रेंज है उसमें और 6 डिग्री के इंक्लिनेशन से वो अब घूमेगा और जितनी भी सेलेस्टियल बॉडीज हैं उससे जो एक्सरे बीम्स निकल रही हैं, एक्सरे रेज निकल रही हैं, उनको बेसिकली वो मेजर करेगा। उसमें दो पेलोड हैं मोस्टली, वो एक पोलारिक्स है और एक स्पेक्स है।
तो ये जो नया उपग्रह तैयार किया गया है, क्या कुछ इसकी खासियत है और किस तरह से इसे तैयार किया गया है?
जी, तो देखिए इसमें साइंटिस्ट की बहुत डेडिकेटेड टीम रही है और ये दोनों जो इंस्ट्रूमेंट हैं बनाने के लिए जो पेलोड हैं इसके ऊपर रखा गया है, जो जिसको पोलिक्स सैट कहा गया है, उसको बेसिकली बनाने के लिए दो रिसर्च इंस्टीट्यूट जो इंडिया के हैं, रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट उसने काम किया है, जो पॉलिक्स इंस्ट्रूमेंट है उसको बनाया है, और दूसरा इंस्ट्रूमेंट इसरो के ही एक इंस्टीट्यूट ने बनाया है।
हम्म।
तो इन दोनों इंस्ट्रूमेंट्स का काम यही है, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि जो एक्सरे बहुत ज़्यादा एमिट होती हैं अपने स्पेस में, उनको किस तरह से ऑब्जर्व करना है। तो पोलिक्स जो है वो क्या करेगा कि एक पर्टिकुलर बैंड में जो कि हाई एनर्जी एक्सरे बीम्स होती हैं, जैसे उनको के की किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हम उसको मेजर करते हैं, तो आठ से लेके तीस के इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच में जो भी एक्सरे रेडिएशन हमारे धरती तक पहुंचेगा उसको बेसिकली पोलारिमेट्री के थ्रू, इंस्ट्रूमेंट के थ्रू ये मेजरमेंट किया जाएगा। दूसरा जो इंस्ट्रूमेंट है स्पेक्स एक्स जिसको बोला गया है, स्पेक्स बोला गया है, उसका काम क्या है कि उसका जो रेंज है वो अलग है, वो जीरो दशमलव आठ के से लेके पंद्रह के तक मेजर करेगा। जितने भी हमारे अर्थ की तरफ जितनी भी सेलेस्टियल बॉडीज का एक्सरे आता है उसको मेजर करेगा। उससे क्या होगा कि विज्ञान के बहुत सारे जो रहस्य हैं वो इंडिया को पता चलेगा। इंडिया में जितने इंस्टीट्यूट हैं वो एस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड जितने डेटा होंगे जो स्पेक्स और पॉलिक्स जो हैं क्या क्या कहते हैं, जो कलेक्ट करेंगे डेटा, उसको बेसिकली वो साइंटिस्ट को देंगे। उससे बहुत सारी इंफॉर्मेशन को साइंटिस्ट जो है डिसाइफर करेंगे, इंटरप्रेट करेंगे और कई सारे रहस्य ब्लैक होल्स के बारे में, न्यूट्रॉन स्टार्स के बारे में हमको पता चलेंगे।
तो सैटेलाइट अंतरिक्ष में होने वाले रेडिएशन की स्टडी करेगा तो इससे क्या कुछ फायदा मिल सकता है और किन किन रहस्यों से पर्दा उठ सकता है?
जी देखिए, तो जो सैटेलाइट का काम जैसे मैंने पहले बताया कि ये इंडिया का पहला डेडिकेटेड एक्सरे पोलारिमेट्री का कैंपेन है पूरा, कि इंडिया के पास ऐसा डेडिकेटेड इंस्ट्रूमेंट होगा जो कि स्पेशली और टेम्पोरली, स्पेशली और टेम्पोरली का मतलब कि टाइम और स्पेस दोनों में किस तरह से वेरिएशन हो रहा है एक्सरे एमिशन का, उसको मेजर करेगा।
हम्म।
जब ये चीजें पता चल जाएंगी तो आने वाले टाइम में जो ग्रेविटेशनल वेव्स है, चाहे एक्सरे जो निकल रही है ब्लैक होल से, जिसके बारे में बहुत ज्यादा हम अभी जानते नहीं है ब्लैक होल्स के बारे में, उनके रहस्य पर्दा वो निकलेगा। लोग कहते हैं कि ब्लैक होल से जो प्रकाश जो है उसको भी अब्जॉर्ब कर लेती है ब्लैक होल्स, और अगर हम ब्लैक होल से पार चले जाएंगे तो शायद हम एक दूसरे यूनिवर्स में चले जाएंगे और एक दूसरे टाइम में चले जाएंगे। तो ये बहुत सारा रहस्य जो है हमारे ब्रह्मांड के बारे में इससे पता चलेगा। न्यूट्रॉन स्टार्स जो हैं उनके बारे में पता चलेगा कि वो न्यूट्रॉन स्टार्स किस तरह से फॉर्म होते हैं, किससे उस, कैसे उनकी उत्पत्ति होती है। तो ये सारी जो चीजें हैं ये हमको पता चलेंगी इस डेडिकेटेड इंस्ट्रूमेंट से।
जैसे कितने से कितने समय में इस नए उपग्रह को तैयार किया गया है?
जी, तो लगभग मुझे लगता है कि इसरो को इस पे काम करने में तीन से चार वर्ष लगे हैं, और जो ये इंस्ट्रूमेंट है इसका लाइफ टाइम भी लगभग पाँच साल से छह साल के करीब है।
हम्म। हम्म।
जो इसरो ने बताया है कि ये पाँच साल से छह साल काम करेगा कंटिन्यूअसली और अर्थ के चारों तरफ घूमेगा, और अर्थ पे जितनी भी जो भी एक्सरे आएंगी जो कि सेलेस्टियल बॉडीज से आएंगी उनको वो मेजर करता रहेगा और डेटा जो है वो हमें भेजता रहेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका Bharat Samachar से जुड़ने के लिए और तमाम तरह की जानकारियां देने के लिए।